नमस्कार। आज हम काव्य पाठ पाँच सहर्ष स्वीकारा है कि हाफ मतलब आधी व्याख्या करेंगे, यानी कि तीसरा काव्यांश, जिसके कवि हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। सचमुच मुझे दंड दो कि भूलूं मैं भूलूं मैं। तुम्हें भूल जाने की दक्षिण ध्रुवी अंधकार अमावस्या शरीर पर, चेहरे पर, अंतर में पालूं मैं। इसमें कवि ने जीवन में आने वाली हर स्थिति को खुशी से स्वीकार करने की प्रेरणा दी है। कवि ईश्वर को संबोधित करता हुआ कहता है कि हे ईश्वर, तुम्हें भूल जाने की, दूसरी लाइन देखिए, तुम्हें भूल जाने की जो मैंने गलती की है, तुम्हें भूल जाने की जो मैंने गलती की है, तो मैं सचमुच दंड दो दंड के काबिल हूँ, अर्थात सचमुच मुझे आप दंड दीजिए कि जो तुम्हें भूल जाने की भूल मैंने की है तो मैं सजा पाने के योग्य हूँ। दक्षिण ध्रुवीय अंधकार अमावस्या। और अब कवि कहना चाहता है कि मैं दक्षिणी ध्रुव में जो मौजूद अंधेरा होता है उसे अपने शरीर पर, चेहरे पर, अपने हृदय में पा लेना चाहता हूँ। हर प्रकार से उसे मैं झेलना चाहता हूँ। उसी में नहा लूँ मैं, उसी में मैं नहाना चाहता हूँ। हर तरह से मैं उसमें लिप्त हो जाना चाहता हूँ, क्योंकि इसलिए, मतलब इसीलिए क्योंकि तुमसे ही परिवेष्टित आच्छादित रहने का रमणीय यह उजेला अब सहा नहीं जाता है। लेकिन अब मैं आपसे घिरे हुए, परिवेष्टित आच्छादित, परिवेष्टित घिरा हुआ, आच्छादित ढका हुआ, तो मैं तुमसे घिरे हुए और ढके हुए इस रमणीय सुंदर उजेला प्रकाश को अब सहा नहीं जाता है, मतलब सहन नहीं कर पा रहा हूँ। मैं तो अंधेरे में ही लीन हो जाना चाहता हूँ। ममता के बादल की मंडराती कोमलता भीतर पिराती है। तुम्हारे प्रेम रूपी ममता, ममता क्या होता है? प्रेम। तुम्हारे प्रेम रूपी बादल की जो कोमलता है वो मेरे चारों ओर मंडरा रही है, लेकिन भीतर पिराती है, अंदर से वो मुझे पीड़ित करती है। पिराती है का मतलब पीड़ा देती है।
कमज़ोर और अक्षम अब हो गई है आत्मा यह, छटपटाती छाती को भवितव्यता डराती है। अब मेरी आत्मा है जो बड़ी ही कमज़ोर और असमर्थ सी हो गई है। और आगे क्या होगा? अब तो देखिए मेरे साथ कुछ हो रहा है, भवितव्यता जो आने वाला है यानी कि होनी है, उससे मेरी छाती छटपटा रही है, मैं अत्यंत डरा हुआ हूँ। बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है। अब जो भी मेरे प्रति सहानुभूति दिखाते हैं, बहलाते हैं मुझे, सहलाते हैं, आत्मीयता अपनापन जो मुझे दर्शाते हैं, कितना मर्जी वो मुझे बहलाने, सहलाने और अपनापन दिखाने का प्रयास करे, लेकिन अब मैं किसी भी चीज़ को सहन नहीं कर पा रहा हूँ। ठीक है, विशेष देखो इसका। इसमें कवि ने अपने दुखों का वर्णन किया है, वही अनुप्रास, पदमैत्री, रूपक, अलंकारों का प्रयोग किया है। सरल और सहज भाषा है, गुण इसमें प्रसाद है और करुण रस है, मुक्तक छंद है। तो आपको ये कविता का जो थर्ड काव्यांश है ये बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। फिर भी कुछ भी मुख्य बिंदु लगे आपको उस पर आप, आप रेखांकित करोगे उसे, मतलब कि उस पर अंडरलाइन आपको करनी है।